श्रीमत धुम्रेमडी इसमें आपका स्वागत है। परमापको एक ऐसे मंदिर के बारे में बताएंगे जहां पे माता साच्छात रूप से वीछरन परती है। मा मूर्ती से बाहर आजाती है। और अगर आप गौर से उनकी आखों को देखेंगे तो आखें आपको चपकती भी परतीत होगे। कहा है वो मंदिर वो हम आपको बताने जाए है। उस मंदिर की खासियत बताएंगे। भारत में कई चमतकारीक और देर्वय मंदीर है। इन मंदिरों में अलग-अलग चमतकार, और अबुल्च चीजें, और बाते होती है। जो किसी को भी हयरान कर सकती है। एक मातारानी दर्गा का मंदिर है, इसके लिए कहा जूरां की मूर्ती से आज भी दर्गा माता बाहर निकलते है और आज पास विछर्ण बर तो चलिए हम आउब को बताते हैं कि मातारानी का मंदिर कहा है ये माताराना का मंदिर पहाड़ीं पर बसा हुआ है ये मंदिर 36 गड़ राज्य के चैतूर गड़ नामक इस्थान करें चैतूर गड़ कोर्बा के अंत्रजद पाली विकास खंड के घने जनलों और पहाड़ीं के बीद बसा हुआ स्थान चैतूर गड़ की पहाड़ी पर मातारानी दुरुगा का मंदिर इस्थान ये मंदिर नागर शेनी दौरा बनाए गया है इस मंदिर में बारा भुजाओं वाली माता दुरुगा की मैंसासूर मर्दनी सुरूप में मुर्ती अस्थाफिक है इस मंदिर में अस्थाफिक या नोकित प्रतीमा है और इसे बेहत खास बनाई गई है इस मंदिर की मूर्टी की आँखों को अगर अब लगातार देखेंगे तो इसके पल्गों की जपकने का एहसास होता है मंदिर के पास प्राचिन किला भी मोजू थे कोर्वा जिले से 90 किलोमेटर की दूरी पर स्थित इस अभुट जगर में चैतूरगण का किला भी अस्थाप्री के यह किला कल्चुरी यूज यानी 1079 शताबरी का है इस अस्थान के राजा जाजलदेव और विक्रमाजित थे चैतूरगण में नौवी सताबदी में विक्रमाजित दुर्टिय दौरा बनवाया गया शिव मंदिर भी परसिद दे वर्दमान समय में इंदाजाओं का पांच वर्ग किलोमीटर ना फैला यकिला खंडर में तबदिल हो चुका है इस मंदिर की सिर्णिया भी बहुत खास है इस मंदिर में जाने के लिए खतरनाक रास्टों से होकर गुजरना पड़ता है जंगल के बीचों पीच बसे इस मंदिर में सिर्णियों से चड़ कर जाना पड़ता है इन सिर्णियों की खास बात यह है कि एगर माता रानी इसी को अपने मंदिर में प्रवेस नहीं देना चाहती है तो इंसान इंस्टिडियों से चड़ नहीं पाता है और मजबूरी बस वापस लौटाता है बहुत लोगे ने माता को विच्छन करते वे देखने का दावा किया है माता रानी के कई भगतों की माने तो उन्हें अपनी आखों से माता रानी को विच्छन करते वे देखा है हलांकि इस मंदिर के पुजारी और साद्मों के पारे में कहा जाता है कि वो लोग कोई ममुरी इनसान नहीं है बल्कि अमीर घरों से तालुब रखते हैं और इन्हीं लोग का कहना है कि उन्हें माता रानी के मुर्टी से बाहर आकर विच्छन करते हुए देखा है यहां मंदिर जिस जगर पर बसा हुआ है उसका जगर का नजारा भी दिव्व और अद्भुत है मंदिर के पास कमल से भरा हुआ तलाओ है और साथ ही रिश्यों का आश्रम गीनी पर है आप भी माता रानी करकर साच्छा दर्शन करना चाहते हैं उस मंदिर में आप जरू चाहिए क्योंकि इस मंदिर की मुर्टी से हर रोज माता रुर्गा बाहर निकलती है और अगर आपकी बक्ती सच्ची है तो आपको भी माता रुर्गा का साच्छा दर्शन का सवभागय पराफ्ट हो सकता है जो आपकी जीवन को सफल बना देगा तो धन्यवाद आप हमारे चैनल पे सब्स्क्राइब करें और अपने कमेंड लेजिए धन्यवाद आप